श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल पर। मैं हूं आपका मित्र सुनील शास्त्री और आप देख रहे हैं ज्योतिष से जुड़ी कुछ स्पेशल विशेष एडिशनल जानकारियां। तो मित्रों, आज हम बात करेंगे और आपको मैं बताना चाहूंगा बहुत सारे फोन कॉल्स, बहुत सारे Whatsapp पर मैसेजेस और अनगिनत कमेंट सेक्शन में कमेंट्स, ये कि गुरुजी ये बताइए कि जो हमारे vakri grah हैं, vakri grah के बारे में आपसे भी हम कुछ सुनना चाहते हैं। वक्री ग्रह की परिभाषा क्या है, vakri grah किसे कहते हैं, vakri grah क्यों कहते हैं और vakri grah क्यों ग्रह हो जाते हैं, कौन कौन से नौ ग्रहों में से वक्री होते हैं और वक्री का स्पेशल और चुनिंदा फल हमें बताइए। आपको मैं इसमें सारी चीजें, यानी कि vakri grah क्या होते हैं, मार्गी ग्रहों का क्या मतलब है, अतिमार्गी यानी कि अतिचारी भी कई लोग अतिमार्गी को कहते हैं, तो अतिचारी, मार्गी, अतिमार्गी, इनका क्या मतलब है, और जो vakri grah है, वक्री का सही मीनिंग क्या है, वाकई में vakri grah का अर्थ क्या है, वक्री का क्या अर्थ है और vakri grah कैसा फल देता है, बुरा देता है या अच्छा देता है। तो ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं देने वाला हूं। तो आप जो भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, आपका पुनः वंस अगेन आपका दिल से स्वागत है हमारे इस चैनल पर। और दोस्तों, आप सभी से आ, मेरी विशेष प्रार्थना है कि आ, हमारे जो भी वीडियोस आप तक पहुंचती है नोटिफिकेशन के जरिए और आप उनको देखते हैं, जो भी वीडियोस आपको अच्छी लगें उन वीडियोस को अपने Whatsapp पर, अपने Whatsapp के ग्रुप्स पर या फिर फेसबुक के ग्रुप्स पर प्लीज़ शेयर जरूर करें, क्योंकि ये आपकी तरफ से हमारे चैनल के लिए एक बहुत बड़ी सहायता हो सकती है। तो दोस्तों, कोई भी चैनल यूट्यूब पर बिना सब्सक्राइबर्स के आगे बढ़ नहीं सकता। इसलिए दोस्तों, आपका बहुत बड़ा सहयोग है हमारे इस चैनल को बड़ा बनाने में, हमारे इस चैनल को और फेमस करने में और बहुत सारे सब्सक्राइबर्स दिलाने में और वीडियोस को व्यू दिलाने में। तो दोस्तों, आपका हमेशा तहे दिल से स्वागत है। साथ में दोस्तों, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वारी हो, तो मेरा एक रूल है इस चैनल पर जो भी हमें हमारे सब्सक्राइबर्स हैं वो एक बार में एक क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल फ्री जान सकते हैं। Whatsapp पर एसएमएस कर सकते हैं या फिर वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपना एक क्वेश्चन या क्वारी लिख सकते हैं, तो मैं उनको जो है पूरी तरह से रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश अपनी तरफ से करूंगा। तो दोस्तों, vakri graha क्या है, जो ज्योतिष का मेरा अनुभव रहा है, जो मैंने सीखा है, जो खुद का रिसर्च मैंने एस्ट्रोलॉजी पर किया है, क्योंकि दोस्तों एस्ट्रोलॉजी या कोई भी बुक जो भी सब्जेक्ट है वो हम पढ़ते हैं तो वो सब्जेक्ट जो है एक बेस होता है हमारा, लेकिन वहां से उस बेस को जान करके आगे रिसर्च करना ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। तो इसलिए जो जो भी मेरा रिसर्च है, जो भी मेरा अनुभव है ज्योतिष ग्रह ग्रहों के बारे में, जो ग्रहों के फल के बारे में, या फिर इन वक्री, मार्गी और अतिमार्गी ग्रहों के बारे में जो कुछ भी अनुभव मेरा है वो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप तक शेयर कर रहा हूं। और यदि आपको ये अच्छा लगे तो प्लीज आप भी आगे जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि आपकी तरह हमारी तरह औरों का भी लाभ हो सके। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
तो दोस्तों आइए इस पॉइंट पर बात करते हैं, vakri graha क्या होते हैं, vakri graha कौन से होते हैं, vakri graha का क्या मतलब होता है और स्पेशली वक्री शब्द का क्या मतलब होता है, इस शब्द को क्यों यूज किया गया ज्योतिष के अंदर, सूर्यादि नवग्रहों के ऊपर इस शब्द को क्यों यूज किया गया, और साथ में ग्रह गोचर में जब ग्रह दशाएं चलती है तो हर एक ग्रह के जो भी ग्रह हमारे वक्र होते हैं उन ग्रहों के बारे में वक्री कहा गया, इसका क्या सही मीनिंग है, इस बात को जानते हैं। दोस्तों vakri graha, वक्री शब्द को जानने के लिए हमें जो है इन तीनों पॉइंट्स पर बहुत ध्यान देना होगा। सबसे पहला तो है मार्गी, और दूसरा है अतिमार्गी, और तीसरा है वक्री। तो दोस्तों ये जो मार्गी, अतिमार्गी और वक्री जो शब्द हैं, इनका अर्थ ज्योतिष के इन सूर्यादि नवग्रहों पर किस प्रकार से इस शब्द का अर्थ, इन शब्दों के अर्थ निकलते हैं। तो दोस्तों जानिए, सबसे पहले मार्गी को हम जानते हैं। मार्गी, अतिमार्गी और वक्री, ये तीनों जो स्टेज हैं और तीनों जो बातें हैं ये ग्रहों के लिए इसलिए कही गई हैं क्योंकि ग्रहों की, सभी ग्रहों की अपनी अपनी एक चाल है, एक चलने का ढंग है, स्पीड है, जिस जिसको हम स्पीड कहते हैं, चलने की स्पीड को। तो चलने की स्पीड को ही मार्गी, अतिमार्गी और वक्री कहा गया। अब मार्गी शब्द का अर्थ हम यहाँ पर जानते हैं। मार्गी का मतलब होता है, उस ग्रह को मार्गी कहते हैं जो ग्रह अपने चाल के अनुसार, यानी कि रूटीन में जो ग्रह जिस तरीके से और जिस स्पीड से चलते हैं उसी स्पीड से वो निरंतर चलते रहते हैं, इसलिए उनको मार्गी ग्रह कहा जाता है। यानी कि मार्गी वो अपनी स्पीड से अब चल रहे हैं या हमेशा चलते हैं या हमेशा चलते रहेंगे, तो इस तरीके से उन ग्रहों को मार्गी कहा जाता है। दूसरा अतिमार्गी का मतलब होता है जब ग्रह जो है आ, काफ़ी तेज अपनी नियमित जो रूटीन में जो उनकी चाल है, जो चलने की स्पीड है, उस स्पीड को वो जब अत्यधिक ज़्यादा कर देते हैं, तिगुना कर देते हैं या दोगुना स्पीड में चलते हैं, तो एक राशि से दूसरी राशि में चलते हुए जब वो दोगुना तिगुना स्पीड रखते हैं और उस स्पीड को रखते हुए चलते हैं तो उनको जो है अतिमार्गी कहा जाता है कि ग्रह अब जो है अतिमार्गी ग्रह गोचर में हो चुका है। और जन्म कुंडली में भी आपने देखा होगा कि कई ग्रहों के सामने हमारी हॉरोस्कोप में लिखा होता है कि मार्गी, अतिमार्गी या वक्री, इस तरीके से। तो यही शब्दों के अर्थ मैं आपको बता रहा हूँ। तो तीसरा अब हमारा जो यहाँ पर पॉइंट है वो है वक्री, वक्री हो जाना। तो वक्री का मतलब यहाँ पर है होता है जब कोई ग्रह दोस्तों अपनी स्पीड से आ, अपनी स्पीड से जो है आ, बिल्कुल कम हो जाता है या तिगुना चाल उसकी कम हो जाती है। जो उसकी रूटीन में जो चाल थी वो चाल जो है जब तिगुना रूप में कम हो जाती है, बहुत धीमी हो जाती है चाल उस ग्रह की, जब वो ग्रह गोचर में या हॉरोस्कोप में जो है बहुत धीमी गति से जब आगे बढ़ता है, बहुत धीमी, हमें लगता है कि वो रुक गया, या हमें कई बार ऐसा लगता है कि वो जो है बहुत वो पिछली किसी राशि पर जा रहा है, आगे न जाकर के बल्कि पीछे जा रहा है, तो उसे जो है vakri graha कह देते हैं। तो इस प्रकार से ये ग्रह गोचर में जो है स्थिति ग्रहों की होती है, ग्रहों की चाल होती है। उसी प्रकार से दोस्तों दूसरा पॉइंट मैं इस पर बोलूंगा कि पुराने जो ज्योतिषी थे पुराने जो एस्ट्रोलॉजर्स है, जिन्होंने जो है उन ग्रहों को अपनी दृष्टि से देख करके, क्योंकि दृष्टि मात्र से ही ये जो है दृष्टिगोचर से ही ये है जो फलित ज्योतिष है, ये अंक ज्योतिष है या कुंडली का विशेष जो वैदिक ज्योतिष है, वे इसी चक्षु दृष्टि के आधार पर ही ये गणित हुई, इसी के आधार पर फल कहा जाता है। तो पौराणिक जो हमारे एस्ट्रोलॉजर्स होते थे, जो ज्योतिषी होते थे, ग्रंथाकार जिन्होंने ज्योतिष को बनाया, वो लोग जो है यहीं धरती पर बैठ करके ही ग्रहों की स्थितियों को अपनी दृष्टि से ही देख लेते थे सौर मंडल में कि किस प्रकार से कौन सा ग्रह कितनी स्पीड से चल रहा है और कौन सा वक्री है, कौन सा मार्गी है, कौन सा अब अतिमार्गी होने वाला है। तो ये सारी गतिविधियां तो उन्होंने ही ये दृष्टांत दिया कि वक्री का वक्री का कई ग्रंथकारों ने कहा है वक्री के बारे में कि ग्रह जब बिल्कुल जो है धीमी स्थिति में हो जाता है या एक राशि से दूसरी राशि पर पिछली राशि में जब जाने लगता है बहुत धीमी चाल से, तो उसे वक्री कहा गया। लेकिन वस्तुतः ऐसा लगता था, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जो ग्रह vakri graha जो है वो निरंतर आगे की तरफ ही बढ़ता है, लेकिन उसकी जो स्पीड होती है, उसकी जो गति होती है, वो बहुत धीमी हो जाती है। इस कारणवश उन्हें लगता है, और कई ग्रंथकारों ने लिखा कि वो पिछली किसी राशि में चले जाता है, इसके कारण जो है वक्री कहा जाता है। तो शायद मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे कि vakri graha का अर्थ क्या है। और भी कई पॉइंट्स में और कई तरीकों में मैं आपको इसको समझाता हूं आगे, और vakri graha का फल क्या है उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूं डीपली। कृपया वीडियो पर बने रहिए। दोस्तों, दूसरी बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि हमारे नवग्रह हैं, नवग्रहों के बारे में तो आप जानते ही हैं, सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। ये दोस्तों नवग्रह हैं जो हमारे सौर मंडल में होते हैं और इन्हीं का प्रभाव हमारी हॉरोस्कोप पर और हमारे जीवन पर भी होता है। तो दोस्तों इन नौ ग्रहों में से जो सूर्य है और चंद्रमा है, सूर्य और चंद्रमा ये दोनों ग्रह कभी भी वक्री नहीं होते, यानी कि हमेशा मार्गी होते हैं। और मार्गी का अर्थ मैंने आपको बता दिया कि मार्गी का मतलब वो ग्रह होते हैं सूर्य और चंद्रमा जो कि हमेशा अपनी एक गति से चलते रहते हैं, यानी कि मार्गी रहते हैं, निरंतर चलते रहते हैं अपनी स्पीड से। तो ये कभी जो है वक्री नहीं होते हैं, सूर्य और चंद्रमा। दूसरी बात, इन नवग्रहों में से राहु और केतु हमेशा वक्री रहते हैं।
क्योंकि दोस्तों मैं आपको डिस्प्ले कर रहा हूं दो हॉरोस्कोप, दो कुंडलियां, और इन दोनों कुंडलियों में आप देखिए कि हमेशा ग्रह जो हैं, बाकी के जो ग्रह हैं वो लेफ्ट साइड की ओर चलते हैं कुंडली में। जैसे कि वृष लग्न है, वृष, वृष लग्न से और इस तरफ लेफ्ट की साइड में जो है ग्रह चलते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है दूसरी हॉरोस्कोप आप देखिए, दूसरी कुंडली देखिए, यहाँ पर राहु और केतु हमेशा जो है उल्ट, उल्टी साइड यानी कि बिल्कुल राइट में चलेंगे, राहु और केतु। इसलिए जो है राहु केतु को यहाँ पर वक्री कहा गया। तो हम ये मान सकते हैं यहाँ पर कि कुंडली के बिल्कुल अपोजिट चलने को राहु और केतु के लिए स्पेशली यहाँ पर राहु केतु हमेशा वक्री रहते हैं, इसलिए इनको कहा गया, क्योंकि ये हमेशा कुंडली के राइट साइड में चलते रहते हैं। तो ग्रह गोचर में ये स्थिति यहाँ पर वक्री को लेकर के बनी हुई है। तो दोस्तों इसी से पता लगता है कि राहु और केतु हमेशा वक्री रहते हैं और ये कभी मार्गी नहीं होते। समझ गए आप बात? यानी कि लेफ्ट की साइड इस कुंडली के आधार पर देखें तो लेफ्ट की साइड ये सीधे तरीके से नहीं चलते, ये हमेशा उल्टे तरीके से यहाँ हॉरोस्कोप में ग्रह गोचर में चलते दिखाई देते हैं। इसलिए इनको राहु और केतु को जो है vakri graha कहा गया, ये मार्गी नहीं होते। अब दोस्तों हम बात करते हैं बचे हुए पांच ग्रहों की, जो कि हैं मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि। दोस्तों ये पांच ग्रह जो हैं मार्गी भी होते हैं और अतिमार्गी भी होते हैं और वक्री भी होते हैं। इस सिचुएशन को मैं आपको समझाता हूं उदाहरण के तौर पर। जैसे कि दोस्तों शनि है, इन पांच ग्रहों में से एक शनि को आप ले लीजिए। शनि जो है एक राशि पर ढाई वर्ष रहता है। साढ़े साती आप सुनते होंगे तो साढ़े साती का मतलब ये होता है ढाई ढाई ढाई, कितने हो गए? साढ़े सात। तो इसलिए ढाई वर्ष एक राशि पर ग्रह गोचर में रहता है। तो इसलिए दोस्तों तो उस ढाई वर्ष को उसने एक अपने एक राशि में पूरा करना है। अब वो कभी इस ढाई वर्ष में वक्री हो जाता है, यानी कि बहुत धीमा हो जाता है, और कभी जो है धीमा होने के बाद में मार्गी हो जाता है, अपनी जो उसका रूटीन में जो चाल है उसके हिसाब से वो चलता है, और कभी जो है अतिमार्गी हो जाता है। अतिमार्गी का मतलब बहुत तेज चाल में चलना, अपने जो डेली रूटीन की जो चाल है उससे काफ़ी गुना चलना। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है शनि और मंगल की यदि हम बात करें इन पांच ग्रहों में से, तो शनि मंगल ऐसे हैं जिनका जो कार्यकाल वक्री रहने का कार्यकाल अधिक रहता है।
बाकी के पांच, इन पांच ग्रहों में शनि और मंगल ऐसे हैं जिनका जो काफ़ी समय तक वक्री रहते हैं, तो इसलिए इनको विशेषता, इनकी विशेषता यहाँ पर वक्री होने की विशेष है। दोस्तों, तीसरा जो पॉइंट हमारा है वो ये है कि अनेक अनेक ग्रंथाकार जो हुए हैं ज्योतिष के, अनेक अनेक जो ज्योतिषीय पौराणिक काल में हुए हैं, उन्होंने जो है वक्री ग्रहों का एक अलग अलग अर्थ बताया है। और यहाँ पर एक अर्थ ये भी आता है और ऐसा होता है कि जन्म कुंडली में दोस्तों जहां सूर्य है, आपको हॉरोस्कोप में मैं दिखा रहा हूं, जहां सूर्य है जन्म कुंडली में, सूर्य से पांचवां घर, सूर्य से पांचवां घर और पांचवें घर से नौवें घर के बीच में, अब इसमें पांचवां, छठा, सातवां, आठवां और नौवां, ये पांच घर, इन पांच घरों के बीच में जो भी ग्रह आते हैं, कोई बड़े ग्रह होते हैं जैसे कि मंगल, गुरु, शुक्र, शनि, इस तरह के जो भी बड़े ग्रह होते हैं वो अक्सर जो है वक्री हो जाते हैं। अब वक्री का फल जो है वो मैं आगे आपसे कहूंगा कि वक्री का फल क्या होता है, उसके बारे में हम जानेंगे। लेकिन अभी आप सिर्फ इतना जानिए कि जन्म कुंडली में सूर्य से पांचवा घर और पांचवें से नौवें घर के बीच में जो पांच घर पड़ते हैं, इनमें यदि कोई बड़े ग्रह हों तो वह जो है वक्री हो जाते हैं, उनको वक्री कहते हैं। इसलिए इन्हें वक्री कह सकते हैं। और दोस्तों इनका कारण ये है कि सूर्य के प्रभाव में आकर के ये ग्रह जो है वक्री हो जाते हैं, ऐसा ज्योतिष का मानना है। और वक्री की स्थिति में जो है इन पांच घरों में जो है ये बड़े-बड़े ग्रह जो है विचरण करते हैं वक्री होकर के, क्योंकि अनेका अनेक विद्वानों के अलग-अलग मत है, ग्रंथकारों के अलग-अलग मत हैं और वक्री का शब्द भी सभी का अलग-अलग है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर वक्री का क्या फल है और वक्री होने से ग्रह अशुभ फल देता है या शुभ फल देता है, इसके बारे में मैं बात करता हूँ। दोस्तों अब हम जानते हैं कि vakri graha का फल क्या होता है, कौन से vakri graha क्या फल देते हैं और कौन से vakri graha होकर के क्या अशुभ फल देते हैं, यानी कि क्या vakri graha जो है वो शुभ या अशुभ फल क्या देते हैं, इसके बारे में हम जानते हैं। तो दोस्तों एक ग्रंथकार ने कहा है, किसी बड़े एस्ट्रोलॉजर में पौराणिक समय में कहा है और एक श्लोक के माध्यम से कहा है, वक्रिणस्तु महावीर्यः शुभा राज्य प्रदा ग्रह पापा व्यसनिनां पुंसां कुर्वन्ति च वृथारणम्। दोस्तों, इस श्लोक में ग्रंथकार ने कहा कि शुभ ग्रह जो होते हैं यदि वो वक्री हो जाते हैं, शुभ ग्रह कौन है? जैसे कि बृहस्पति, शुक्र और बुध, ये जो शुभ ग्रह हैं, ये शुभ ग्रह जो हैं हमेशा वक्री होने पर अति बलवान हो जाते हैं। और बलशाली होने का मतलब कितने बलवान हो जाते हैं? बिल्कुल तिगुना, जितने जितना ये रूटीन में फल देते हैं सभी को शुभ ग्रह तो वो देते ही हैं, लेकिन यदि वक्री हो जाते हैं शुभ ग्रह तो दोस्तों इनका जो बल होता है वो तिगुना हो जाता है। तिगुना यानी तीन गुना अधिक ये बल देने लगते हैं यदि शुभ ग्रह जो है बलवान हो जाएं, यानी कि वक्री होने से वो बलवान हो जाते हैं। तो दोस्तों जैसे कि अब आप कहेंगे शुभ ग्रह का मतलब जैसे कि बृहस्पति या बुध यदि या शुक्र, यदि ये ग्रह किसी अच्छी राशिगत बैठे हुए हैं आपकी हॉरोस्कोप में और स्वराशिगत बैठे हैं या मित्र राशि में बैठे हैं या उच्च होकर के बैठे हैं, तो ये ग्रह जो है इनका उच्च होने का जो या अपने ग्रह घर में होने का जो शुभ फल था वो तो मिल ही रहा है, लेकिन ये वक्री यदि हो गए जन्म कुंडली में तो शुभ शुभता के साथ में ये लगाइए कि आ, कहावत है ना कि चार चांद लग जाना, तो इसीलिए एक चांद तो पहले से था लेकिन तीन और लग गए, तो यानी कि उसका जो फल था वो अब तिगुना हो गया। अब वो यदि कोई बृहस्पति शुक्र बुध जो है राजयोग बना रहा था यहाँ पर, तो अब ये अति राजा के बलवान व्यक्ति को कर देगा। ऐसे व्यक्ति के पास में जो है धन दौलत राजपाट सम्मान नेम फेम इत्यादि सब कुछ होगा, यानी तिगुना ताकत उसके पास में होगी और वो जो ग्रह है वो तिगुना रूप में बहुत अच्छा फल यहाँ पर प्रदान करेगा। तो श्लोक यही कह रहा है कि शुभ ग्रह यदि जो है बलवान यदि वक्री हो जाते हैं तो वो तिगुना शक्तिशाली हो जाते हैं आपकी हॉरोस्कोप में, और आपको जो है जहां जो आपका मन था, यानी कि जो आपका मन था उससे तिगुना, यानी कि आप चाहते थे कि मैं एक मंत्री बनूं, लेकिन आपको बृहस्पति नहीं, बृहस्पति मंत्री यानी कि पॉलिटिक्स का कारक है। तो दोस्तों यदि हम चाहते थे कि हम एक मंत्री बने, लेकिन अगर बृहस्पति बहुत पावरफुल और वक्री हो गया अपने स्वराशिगत हमारे हॉरोस्कोप में, तो ये शुभ ग्रह है, इसलिए ये शुभ ग्रह जो है तिगुना शुभ करेगा। हमने सिर्फ एक मंत्री की चाह बनाई थी, लेकिन पता लगा कि इसने अपने प्रभाव से जो है प्रधानमंत्री बना दिया। तो ये एक एग्जाम्पल के तौर पे कह रहा हूँ। तो इस तरह से ये जो है श्लोक और एस्ट्रोलॉजर जो है ऐसा कह रहे हैं।
राज्य सुख को देने वाले हो जाते हैं। राजा के समान, यानी कि राजा के पास क्या चीजें नहीं होती, कितना वैभव नहीं होता, वो समस्त वैभव जो है ऐसे व्यक्ति को नेम, फेम, धन, दौलत, शोहरत सब प्रदान कर देते हैं। दूसरी तरफ श्लोक कह रहा है पापा व्यसनिनाम पुंसा कुर्वन्ति च वृथारणम। लेकिन पाप ग्रह यदि वक्री हो जाएं होरोस्कोप में, पाप ग्रह कौन है जो क्रूर ग्रह कहलाए जाते हैं? सूर्य, शनि, राहु, केतु, मंगल, ये जो है क्रूर ग्रह कहलाए जाते हैं, क्रूर प्लैनेट्स। तो ये ग्रह अगर वक्री हो गए, लेकिन इनकी सिचुएशन ये भी है कि ये ग्रह, इनमें से कोई भी ग्रह वक्री हो गया जो आपका है और वो अगर स्वराशिगत नहीं है, अपोजिट राशि में बैठा है, शत्रु राशि में बैठा है, किसी क्रूर ग्रह की दृष्टि में है, तो तब तो ये तो व्यसनी व्यसनी नाम पुंसाम, ऐसे व्यक्ति को जो है व्यसनी बना देते हैं, यानी कि लत, बुरी आदतों की लत डाल देते हैं ऐसे व्यक्तियों के अंदर, और उनका जीवन जो है दुखदाई, दूसरों को दुख देने वाला और स्वयं को भी दुख ऐसे लोगों को प्राप्त होता है। धन दौलत मान पद प्रतिष्ठा यदि उसके पास में है तो वो सब चली जाती है। व्यर्थ जो है घुमाने वाले ऐसे व्यक्ति बना देते हैं, यानी कि व्यर्थ में ही ऐसे लोग घूमते रहते हैं, वो बहुत मेहनत करते हैं लेकिन उनको कुछ मिलता नहीं है और धन वैभव भी जो है हाथ से चला जाता है या मिलता ही नहीं है उन लोगों को। तो कहने का मतलब है कि क्रूर ग्रह बना देते हैं व्यक्ति को, बिल्कुल ही स्ट्रगल लाइफ कर देते हैं, कुछ जीवन में नहीं देते, केवल संघर्ष और हमेशा जो है नाकामयाबी ही ऐसे लोगों के हाथ लगती है। व्यर्थ में घूमने फिरने वाले ऐसे व्यक्तियों को व्यसनी और अनेक प्रकार से अनेक कारणों के व्यसन बना देते हैं। और खासकर मंगल, यदि मंगल शनि यदि अपोजिट राशि में बैठ करके और क्रूर हो तो दोस्तों ये जो है व्यक्ति को अपराधी भी बना देते हैं, अपराध करने वाले अपराधी बना देते हैं, टेररिस्ट बना देते हैं। इस तरीके से जो है ये पाप ग्रह जो है यहाँ पर बहुत हानि जीवन में देते हैं।
तो दोस्तों ये थी जानकारी vakri graha के बारे में, वक्री ग्रहों के बारे में, मार्गी ग्रहों के बारे में, अतिमार्गी ग्रहों के बारे में। दोस्तों अब हम जो है पर्टिकुलर जो पांच ग्रह हमारे हैं जो वक्री होते हैं, मार्गी होते हैं, अतिमार्गी होते हैं, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि। आपकी कुंडली के अकॉर्डिंग कौन सा ग्रह शुभ फल देने वाला है, कौन सा ग्रह आपका वक्री है, वो शुभ देगा अशुभ देगा, उसके बारे में हम डिटेल से आने वाली और वीडियोस में बात करेंगे, क्योंकि मैं सेपरेट मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि शनि पर जो है बनाने वाला हूँ सेपरेट सेपरेट वीडियो, ताकि आपके ग्रह के अकॉर्डिंग आपके आपका ग्रह मंगल, बुध इत्यादि जो है वो किस प्रकार से बैठे हैं, वो अशुभ में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हैं या शुभ राशि में बैठे हैं, वो आपको शुभ फल देंगे, अशुभ फल देंगे या फिर सामान्य रूटीन में फल देंगे। उसके अकॉर्डिंग जो है पर्टिकुलर एक ग्रह के बारे में मैं एक वीडियो अलग-अलग से बनाऊंगा, तो आप जो है आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और इसमें सिर्फ मैंने वक्री, मार्गी और अतिमार्गी का मतलब बताया और फल बताया कि वो किस प्रकार से फल करते हैं। तो दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप इस कमेंट सेक्शन में, यदि आपको कुछ समझ में नहीं आया तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं, कमेंट लिखिए और मैं उसका रिप्लाई अवश्य करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय श्री कृष्णा। और हमारी वीडियो आपको समझ में आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे अपने WhatsApp ग्रुप पर, फेसबुक ग्रुप्स पर शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री कृष्णा।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।